देखिए, भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेता लगातार अपनी बयानबाजी से सरकार को अस्थिर करने की कोशिश कर रहे हैं।
नमस्कार, मैं हूँ शुभे और आप देख रहे हैं News4Nation. क्या Bihar में सत्ता परिवर्तित होगी? क्या Bihar की सरकार में भीतर खाने सब कुछ ठीक नहीं चल रहा? ये सवाल इसलिए क्योंकि पहले इस बात की चर्चा जोर शोर से होने लगी कि भाजपा और जेडीयू के बीच सब कुछ ठीक नहीं। वहीं दूसरी ओर हम के मुखिया Jitan Ram Manjhi भी अब लगातार बीजेपी पर ही हमलावर दिखाई दे रहे हैं। आपको बता दें कि पहले की घटना को सामने उजागर करते हुए बीजेपी पर हमला Jitan Ram Manjhi की तरफ से किया गया। दरअसल पूर्णिया में दलितों की बस्ती पर जो आग लगी थी, उस आग के बारे में बीजेपी की तरफ से इस बात को लेकर ये बयान दिए गए कि मुस्लिमों ने इस तरह के काम को सफलता दी है। तो वहीं दूसरी ओर हम के मुखिया Jitan Ram Manjhi ने साफ तौर पर कह दिया कि मुस्लिम और दलित भाई एक साथ आकर इस बात को स्पष्ट उन्होंने कर दिया है कि वो हमेशा साथ हैं, मजबूती से खड़े हैं, लेकिन कुल कुछ लोगों को ये बात पच नहीं रही, पेट में दर्द हो रहा है और यही वजह है कि इस तरह की बातें वो बार-बार कह रहे हैं। अब ये बातें तो कल की थी, लेकिन एक बार फिर से हम के प्रवक्ता Danish Rizwan ने एक और बड़ी बात कह दी है। दरअसल उन्होंने साफ तौर पर कह दिया है कि कोऑर्डिनेशन कमेटी बनानी चाहिए, क्योंकि जिस तरह की तस्वीर अब Bihar की राजनीति में हमारी पार्टी के भीतर खाने देखने को मिल रही है, ऐसे में साफ तौर पर दिखाई देता है कि बीजेपी सरकार को अस्थिर करने की कोशिश में लगी हुई है। क्या कुछ कह रहे हैं Danish Rizwan, पहले आप सुनिए।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेता लगातार अपनी बयानबाजी से सरकार को अस्थिर करने की कोशिश कर रहे हैं। ये नेता सरकार के खिलाफ बयानबाजी कर करके लगातार विपक्ष को सरकार के खिलाफ बोलने का मौका दे रहे हैं। इसलिए हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा एनडीए के शीर्ष नेतृत्व से मांग करती है कि Bihar सरकार के, के ऐसे बयानबाजी के खिलाफ अब Bihar में एनडीए कोऑर्डिनेशन कमेटी बनानी जरूरी है, नहीं तो स्थिति और भयावह हो जाएगी।
आपको बता दें कि हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा ने अब एनडीए में कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाने की मांग कर दी है। दलित और अल्पसंख्यक के विवाद को लेकर हम की तरफ से बीजेपी के ऊपर मंगलवार को जोरदार हमला बोला गया था और अब हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा ने बीजेपी नेताओं पर खुलकर ही आरोप लगा दिया है। हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के प्रवक्ता Danish Rizwan ने कहा कि बीजेपी के कुछ नेता नीतीश सरकार को अस्थिर करने का प्रयास कर रहे हैं। सरकार के खिलाफ बयानबाजी करके बीजेपी के नेताओं ने विपक्ष को मौका दिया है। हालात ऐसे हो गए हैं कि अब एनडीए सरकार की फजीहत से बीजेपी के कुछ नेताओं के कारण इस तरह की तस्वीर सामने आ रही है। ऐसे में जरूरी हो जाता है कि एनडीए के अंदर जल्द से जल्द कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई जाए। डॉक्टर Danish Rizwan ने कहा कि अगर कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाने में देरी हुई तो हालात और भी ज्यादा खराब हो सकते हैं। आपको बता दें कि ये सारा विवाद उस वक्त शुरू हुआ जब बीजेपी की तरफ से लगातार ये आरोप लगाए गए कि Bihar में दलितों की सुरक्षा सरकार सुनिश्चित नहीं कर पा रही। इतना ही नहीं, उन्होंने ये तक कह दिया कि अल्पसंख्यकों का उत्पीड़न Bihar में होता है, पुलिस की भूमिका भी बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है। संजय जायसवाल ने अपनी ही सरकार के ऊपर सवाल उठाए। पूर्णिया के वायसी में हुई घटना के बाद से बीजेपी दलित सुरक्षा को मुद्दा बनाए बैठी है, इसके लिए अल्पसंख्यकों के ऊपर कार्रवाई की मांग कर रही है। ऐसे में अब Jitan Ram Manjhi ने नीतीश सरकार के बचाव में उतरने की कोशिश की है और उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि अब सरकार को अस्थिर करने का प्रयास बीजेपी की तरफ से किया जा रहा है। हम के इस बयान के बाद अब एनडीए में बयानबाजी के और तेज आसार जताए जा रहे हैं। तो एक तरफ जहां हम के मुखिया Jitan Ram Manjhi ने साफ तौर पर कह दिया है कि जल्द से जल्द अगर कोऑर्डिनेशन कमेटी का गठन नहीं किया गया तो Bihar में सत्ता डगमगा जाएगी, हालात और भी ज्यादा खराब हो जाएंगे, क्योंकि जिस तरह की स्थिति दिखाई दे रही है लगातार बीजेपी अपने ही सरकार पर सवाल खड़े कर रही है। ऐसे में ये कहीं से भी सही नहीं है। कोऑर्डिनेशन कमेटी का गठन होना बेहद जरूरी है। हालांकि हम के इस बयान के बाद जाहिर सी बात है Bihar के सियासी गलियारों में कई सारी चर्चाएं उजागर हो जाएगी, लगातार उसको लेकर बयानबाजी का सिलसिला जारी रहेगा। इस खबर को लेकर जो कुछ भी अपडेट हमारे पास आएगी हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।